मैं आप लोगों का और जो वेब कास्टिंग पर लाइव देख रहे हैं सबका फिर से स्वागत करता हूं और आगे की यात्रा हम शुरू करते हैं अबी मैं मनुष्यों से मनुष्यों के रिष्टों के नियम बता रहा हूं और नियम का आर्थे आपका कोई आर्गुमेंट लॉजिक काम नहीं आएगा नियम का आर्थे पानी H2O से बनेगा तो H2O से ही बनेगा सुबे से रात तक यदि नाइट्रोजेन और ऑक्सिजेन को गिता सुनाओ तो भी पानी नहीं बनेगा कि बनेगा नहीं नहीं सुरू अब यह लोग इहीं समझा रहे कि बनेगा लेकिन नहीं बनेगा विज्ञान धरम की शुरू आते जितने भी धरम समाज शास्त्रे हैं वो बकवास हैं विज्ञान पहली सीड़ी है धरम की और हम जो चर्चा कर रहे हैं या जो क्राइस्ट क्रश्णा लाउज्जू केते हैं अश्टावकर केते हैं कबीर केते हैं वो सबके सब नियम है और मुझे आश्चर्य होता है ये बात तो सही है कि भारत की धर्ती ही कुछ ऐसी है कि प्रक्रती के रहस्य समझने वाले लोग अधिकांश यहीं पेदा हुएं लेकिन उससे कोई फरक नहीं पड़ता उससे कोई भारती है ये दावा नहीं कर दकता कि वो समझता है नहीं समझते हंडेट परसंट इरोपियन ज़्यादा हैं अभी तक की जो बात कही सबको एकदम काच की तरह साफ हो गई क्यों फसे हैं ये समझ में आ रहा है क्यों मर गए ये समझ में आ रहा है और कितनी बुरी तरह से मार डाला और फसा दिया ये भी समझ में आ रहा है लेकिन हमें निकलना है और निकालना भी है ये सबका कर्तविया है ये अच्छी बात है कि आपको आज लाईव चर्चा में बैठने का मुका है लेकिन जितना समझते हो उसका सार समझाने की कोशिश तो करनी पड़ेगी क्योंकि ताली दो हास्ते बजा नहीं आपको भी अभी मैं आपको कुद्रत का एक और रहस्य बताता हूँ कि गरबड कहां हो रही है और बहुत बुरी गरबड कर दी जैसे मैं आपको समझा रहा हूँ आपको ये भी समझ में आ रहा होगा कि इतने महान सत्यों को समझने के लिए आपको मुझे भी सुनने की जरूत नहीं थी समझ मा रहा है ना प्रक्रती ने इतनी खुबसुरत यह अस्ता कर रही है जिसकी कोई लिमिट ही नहीं है लेकिन जो सुला दिया कैसा सुलाया सोचो बात तो वही है जो आप जानते हो मैं कोई ऐसी बात नहीं कह रहा हूँ न कभी क्रश्टना ने कोई ऐसी बात कही जो कोई मनुष्य नहीं जानता है वेसी बात तो कहने का किसी को अधिकारी नहीं है इसी दुनिया की बात है, कौन नहीं जानता है फिर भी कितना ज्यान, कितना अंदकार, कितनी नींद अभी एक बार फिर मैं जो समझाना चाहरा हूँ, वो समझो कि मनुश्य क्या है, मुझे जवाब दो आप मनुश्य हो, अब आप क्या हो, चलो बताओ मुझे आप हो क्या, चांती से बताओ, आप हो क्या आपने कहे दिया, हाँ मैं मनुश्य हूँ, मान लिया अब आप हो क्या, हम सिर्फ शरीर है, और कुछ नहीं है मनुश्य एक मन है, मन है मन मतलब, मतलब माइक पास मेलो, माइक पास मेलो, मन मतलब क्या मत बदो जो हमारी तब नेचर जो चाहता है मन है तो भी नेचर कहां से आगिया हाँ फिलिंग्स भी करने मत टेंशन आपको रहा है तो आप हो फिलिंग टेंशन भी है ना करवल हो जाएगी ठीके अभी देखो आप को नो आपका काम इससे निपट जाएगा देखो आप माइक उनको दो यह आपका इंट्रोड़क्शन आप दे सकते हो कि आप प्रक्रतिकी सर्वस्रे करशन हो तर आप से ही सुना में मेरा सुना होगा काम नहीं आएगा वो जो बोला था मैं आपको एक किस्सा बताता हूँ सिंपल समझना खेर आगे के टॉपिक में मैं कवर करूँगा क्रशन ने गीता कही जब मैं गीता समझाता हूँ तो हमेशा कहता हूँ क्रशन ने किस से कही किस से कही अर्जुन से आप से कही नही फिर वो ही अर्जुन क्रश्न को एक बार फिर केता है कि मुझे गीता सुनाओ क्रश्न केते हैं कौन सी गीता मेरे को याद नहीं है इसलिए कल मैंने क्या कहा तो आप आज कनेट करोगे तो अभी भटके होगे हो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ज्यान शब्दों का विशय नहीं है आप शब्द पकड़ते हैं तो उसको परिभाशित करो मन हूँ, सर्वसेश रतना हूँ परिभाशित करो तो मनुष्य क्या है उसको भी छोड़ो चलो प्रक्रति की सारी आइटम क्या है चलो सूरिय है, पानी है, हवा है मैंने क्या कहा मैंने आपसे एक बात कही कि जो नियम कन पे लाग हुए वोई मनुष्य पे लाग हुए ये बेवकुब कहां से क्या खोचते हैं क्या बात करते हैं नॉलेज बड़ा सिंपल है मैं इसलिए बार-बार कहता हूँ कि कैसे कोई व्यक्ति बिल गेट्स बने बगर मर सकता ये मेरी समझ के बार की बात है मेरे समझ के बार की बात है लेकिन फसा दिया और बुरी तरह से फसा दिया अब प्रक्रती को कोई इंट्रेस्ट नहीं है आप चाहो नियम के दाइरे माओ आगे बड़ो आप चाहो बरबाद हो जाओ आपकी जानो और हमने अपने को बरबाद करा है और जगत ने मिलके हमें बरबाद कर दिया है अब हमें बरबादी से निकलना है तो बड़ी सिंपल बात है कि आप क्या हो जो आप हो वोही सूर्य है वोही हवा है वोही पानी है वोही लकडी है वोही लोहा है अलग नहीं है अब बताओ क्या है सर साइकलोजी एक मिट कॉन बोला साइकलोजी साइकलोजी का अर्थ बता चल कितने पड़ा हुआ है हा अ सर जवाब परफेंट है लेकिन है आपको समझ में आना चाहिए ये सामान्य ज्यान है ये सामान्य ज्यान है जो काइदे से तीसरी क्लास के बच्चे को दिआ जाना चाहिए और दुर्बा कि Kayla के ये है कि करोलों में एक को ये ग्यान है और इत्यास में दस आदनी को भी ये ग्यान नहीं है ये दुरबग गे है मनुश्य का तो हर चीज सिर्फ एक साइकोलोजी है प्रक्रती की रचना में सब कुछ एक साइकोलोजी है बात समझ में आ गई? इसको आप मनुश्य कह रहे हो हाँ नहीं इसी को आप इतना बड़ा इंस्ट्रुमेंट आप होई नहीं इतना बड़ा इंस्ट्रुमेंट आप नहीं हो समझ लेना ये सुर्य है ये चांद है, ये हवाय बेह रही है ये पानी है है ना? इतना बड़ा समुदर दिख रहा है इतना बड़ा समुदर है नहीं अग्यान है इतना खराब तरीके से मनुश्य को सोचने पे मजबूर कर दिया गया है कि वो भ्रमित हो गया है तो सबकुछ एक साइकोलोजी है जो इसने कहा, बिलकुल बराबर सिंपल बात समझना साइकोलोजी का अर्थ क्या होता है कुछ मुझ में है जो सबसे अलग है और वो जो सबसे अलग है, वो में हूँ वो मेरी साइकोलोजी है समझ में आगी बात तो मनुष्य की साइकलोजी कहा है यहाँ पर है इस मन में है आपके भीतर यहाँ पर जिसको रदे कहते हम पॉइंट करूं अगर मैं मैं मन हूँ किताब में I am the mind में में डिटेल में समझा चुका हूँ केजी स्टुरंट के हिसाब से कि ऐसा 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 है यह आप हो बाकी कहीं नहीं हो आप और सारी उलजन यहाँ किये अब क्या प्रॉब्लेम है कि यहाँ पर सब ने इसको मा डाला मिलके दरम, समाज, शास्त्र, परिवार, स्कूल, कोलेज, सब ने मिलके इसको मा डाला अब आप मर गए, यह आपकी हकीकत है, यह मनुष्य की हकीकत है, आपकी मतलब मनुष्य की, कोई परसनल मतलो हाँ अब क्या समझते हैं, समझ लेना कि हम हिंदू हैं, हो आप हिंदू, हो सकते हो आप हिंदू, मैं MBBS हूँ, हो सकते हो आप हो सकते हो आप अब जमेला खड़ा कर दिया आप यहां पर हो और आपको बार-बार बता रहे हैं यहां पर हो आप क्योंकि जो भी आपके समाज और शास्त्र है यह जानवरों का ग्यान है जानवरों द्वारा दिया गया जानवरों के लिए दिया गया ज्यान है जानवर शरीर है आप शरीर नहीं हो आप उससे बहुत उचीचीज हो आप उससे बहुत उचीचीज हो जानवर की psychology कैसी है, छोट इसी दिये बगवान ने, कि शेर है तो शिकार करेगा, घास नहीं खाएगा, है न? पूरे जेन शास्त्र उसको सुना दोगे, नहीं खाएगा, बक्री है, उसको कितना ही ताओ पर चड़ा दोगे, मास नहीं खाएगी, यह ना, अब जानवरों की दिक्कत क्या है, कि सारी बक्रियां एक जैसी होगी, बात समझ में आ गई, मनुश्य ऐसा नहीं है, कोई शिकार भी कर जाएगा और कोई में में भी करेगा, यह ना, बात समझ में आ गई है, तोला सा फरक समझ लेना, अब सुरिया क्या है, सुरिया कुछ भी नहीं है, साइकोलोजी है, और साइकोलोजी क्या है सुरिया की, प्रका फिर इतना बड़ा गोला बनाओ यह बनाओ वो गोला कितना इंहें बड़ा हो एक साइकॉलोजी पानी भी साइकॉलोजी यहां आ जो प्यास बुझाती और भेती यहां अब पानी को बोल तो स्टेच्चू है है हो जाएगा यह आपको जो ज्ञान दिया जाराना कि पाणी को बोलें कि स्टैच्चू तो स्टैच्चू और आप उसको घ्न समझ रहे होरा है पांई को स्टैच्चू नहीं किये सकते ये पांई कि साइकोलोजी है वेसे ही मनुष्य यहाँ पर है और मनुष्य और जानवर में इतना सा भेदे कि हर मनुष्य की अपनी एक साइकोलोजी है clear? clear? बक्री नहीं हो, शेर नहीं हो, सूरिय नहीं हो सूरिय एक ही है, चांद एक ही है वेसे ही समुद्रा में पानी है अरे पर पानी की साइकोलोजी में हो है ना, नदी है तो सब बराबर है है क्या पानी, पानी क्या साइकोलोजी बहेगी कितना भी रोकने की कोशिश कर लो नहीं रुकेगा जगे मिली नहीं की बहा नहीं साइकोलोजी है अब पत्थर है, वो भी एक साइकोलोजी है, कितना ही उसको बोलो, चलते रहना जीवन का काम, आगे बढ़ो, पीछे हटो, दस साल तक उसको ग्यान दो, वो वहीं का वहीं ख़डा रेगा, कितना भी ग्यान दे दो, अब यह उसकी साइकोलोजी है, अब यह मुर्ख लोग और दूस्त लोग कहे रहे हैं कि साइकोलोजी चेंज करो, जिसको आप ग्यान कहे रहे हो, है ना, ग्यान क्या है, समझ में आ रही है बात, कितना भटका दिया है, समझ में आ रही है, ग्यान क्या दिया जा रहा है, कि तू रोजे रख, तू उपास रख, तू मत खा, तू धार् रहे हो, किसको दे रहे हो, दुनिया में कोई जनरलाइज ग्यान नहीं है, कि ये कर, ये मत कर, जो ऐसा के रहा है, वो जानवर से बत्तर है, जिसने भी कहो लिख के रख लो, बले बले नाम आपके पास है, जिसने भी कहा है, तु ऐसा कर, तु ऐसा मत कर, वो जानवर से बत्तर मनुष्य को जानता ही नहीं है कभी कभीर ने कहा दारू मत पियो नौन वेज मत खाओ त्री से दूर रहो एक भी ज्ञान दिया क्यों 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 परम ज्ञानी है समझ में आरे ये बात कि नहीं आरे ये ज्ञानी अग्यानी का भेट तो समझ जाओगा आज के बाद कि नहीं बराबर है ये विचारे तो कितनी शराफस्ते कहते कभी क्राइस ने कहा क्या कहते हैं वो कि दुसरों के साथ वो विवार मत करो जो आप नहीं चाहते कोई आपके साथ करे आपकी साइकलोजी से खिलवाड कर रहे हैं आपको बदलने की कोशिश कर रहे हैं गलत हैं आप यहां हो और इतने खुपशूरत हो पूरे के पूरे भगवान हो और आज भी आप यहां पर विराजमान हो और सिर्फ उसका content प्रक्रति से हो सकता है बाकी किसी item का caught intent प्रक्रति से नहीं हो सकता है तो आप क्या हो एक साइकोलोजी हो अब इतनी गरबल कर दी कि बिचारे मनुश्य को मालूमी नहीं है किसी को कि वो आइटम क्या है भरमीत हो गए अब अब मैं किससे भी पूछू कि तू क्या है वो नहीं बता पाएगा क्यों? क्योंकि बहुत आगे निकल गए यहाँ पर आगए आप नहीं बता पाओगे समद लेना तो धरम की पहली निशानी है अपनी साइकोलोजी को पेचानना बात समझ मारे यह और यह इतना आसान नहीं रहने वाला है लगात्तार सुनो मैं आपको आपसे मिलवा दूँगा ज्यानी आपको आपसे मिलवाते हैं दूस लोग आपको कैसे भगवान से मिलवाएंगे अरे मुझे अपने से मिलना है बाबा I am God मुझे अपने से मिलना है मैं यह हूँ मुझे खोजनाम आइटम क्या हूँ अभी मैं पूछूँ आपसे किसी से भी पूछूँ कि तुमारी तीन खुशियां बता दो जिससे मिलते ही तुमको ऐसा लगे अब जीवन में कुछ नहीं चाहिए भरमित हो जाओ गया फिरम के लिए इस तीस फोचेगी पिर कटेगी फिर पोचेगी और फिर आज बताओगे साथ दिन मारी बुचआ कैंसल क्यों क्योंकि चूंकि आपके आप मालूम पढ़ना ही बंद हो when to go आपके खुशी क्या है आपके घम क्या है आपको मालू होना चाहिए आप किस चीज की सेवा करना चाहते हो उसके लिए आपको पेचाना तो पड़ेगा न कि मैं चीज क्या हूँ मेरी पसंद क्या है, मेरी नापसंद क्या है, मेरा दर्द क्या है, मेरा दुख क्या है, मेरी प्रतीबा क्या है पेचाना तो पड़ेगा न तो psychology का आर्थ होता है human के संदर्ब में कि उसके कुछ शोक है उसकी कुछ पसंद है उसकी कुछ ना पसंद है उसकी कुछ पतिभाएं है उसकी कुछ चाहें है बरो बरे? यह आप हो यह आप हो अब यह पूरे 500 करोल की अलग अलग है एक की भी दूसरे से मेल नहीं खा रही है यह बाद समझ मा रही है प्रती पर मेल नहीं खाएगी खा ही नहीं सकती प्रक्रती का नियमी नहीं है जितने मनुश्य उतनी psychology प्रक्रती में unlimited creativity है जितने मनुश्य उतने चेहरे जब चेहरे इतने भिन भिन है तो psychology जैसी विशारचीज एक कैसे हो सकती है हो सकती है क्या मिलती है कभी किसी से किसी की psychology और यह कैसी खतरना के यह कैसी खतरना के अभी बताता हूँ इसलिए प्रकृति का एक परम नियम ध्यान लख लेना प्रकृति में दो मनुष्यों की साइकोलोजी ही नहीं है यानि की प्रकृति किसी कीमत पे दो मनुष्यों को मिलने नहीं देना चाहती मिलने की इजासत ही नहीं है क्योंकि आप एक साइकोलोजी हो जिसका रिष्टा सिर्फ प्रकृती से है समझ में आ रहे ये बात अब ग्यान क्या दिया जा रहा है कि आप इससे मिलो कैसे मिलोगे दो different psychology है मिल ही नहीं सकते करो सारी कोशिशे मिलने की है है न कोशिशे मिलने की है न मिल पाओ उस दिन बताना की मिल लिए संभवी नहीं है इसलिए क्रश्ण गीता में अर्जुन से कहते है कि मेरे भाई एक तू बाकी सब निमीत मिलने मिलाने की बात ही मत कर ये बेवकू भी भरी बात तेरे पास रख ये ताओ है ये चाचू है ये मामू है न ये बात तेरे पास रख ना कोई ताओ है ना कोई गुरू है ना कोई मामू है ना कोई अच्छू है ना कोई बुरू है ये सबकी सब एक साइकोलोजी है हमको समझाया जाता है अर्जुन को भी एसा ही था बिचारा शास्त्रों का दवा हुआ डरा मरा हुआ तो वो कहता है कि देख गुरू, देख चाचो देख ताओ, करश्ण यूँ देख रहे हैं का है वो, द्रॉन जिसको तो गुरू कह रहा है, साइकोलोजी है वो भिश्म, साइकोलोजी है वो दुर्योदन साइकोलोजी है तो करश्ण अर्जुन को कह कह रहे है मूर्क ये सब को शरीर मतमाने ब्रहमित हो जाएगा शरीर मतमाने ब्रहमित हो जाएगा ये बीबी है, लो है देखो, ये बच्चा है और वो एक साइकोलोजी है इंडिपेंडेंडेंट साइकोलोजी है, पावरफुल और साइकोलोजी का आर्थ क्या है? समझ लेना प्रक्रती के जिंदा और मुर्दे की परिभाशा भी शरीर की नहीं है ये भी आपको समझा दिया गया है और अब डर गये हो अब लगता है कि शरीर गया हम गये, शरीर है हम है, इसी को जिंदा के रहे हो न? नहीं, प्रक्रती की ये परिभाशा नहीं है क्रस्ने की ये परिभाशा नहीं है है ना? क्रस्ने यही तो कह रहे हैं कि तो लाखों को मार डाल न कोई मरने वाला है न कोई मारने वाला है तु चर्चा बार बार शरीर की कर रहा है समझ ले ना अर्जुन चर्चा बार बार शरीर की कर रहा है और करशने कह रहे हैं कि शरीर ही नहीं मैं चर्चा कैसे करो यह साइकोलोजी है मैं भी आप से कह रहा हूँ आप psychology हो, शरीर नहीं हो और आप तब मरते हो जब आपकी psychology मरती है शरीर की मौत, मनुष्य की मौत नहीं है ये गलत बात है मनुष्य की psychology मरी कि मनुष्य मर गया और बच्चा चार साल से उपर गया नहीं कि उसकी psychology मर जाती है फिर उसको आप जिन्दा केलो मैं जिन्दा नहीं के सकता आप जिन्दा केलो क्रश्णा मानने को तयार नहीं कि जिन्दा है जिन्दा वो है जिसकी साइकोलोजी सलामत है क्लियर हो रहा है अभी सूर्य है सूर्य की साइकोलोजी है रोष्णी देना विटामिन D देना, जिस रोग देना बंद करेगा, साइकोलोजी खतम हो जाएगी उसकी, आप क्या कहोगे, सुरिय मर गया, बने पड़ा हो गोला, काला हो गया, दिखी निरा कहा है, क्यों? क्योंकि साइकोलोजी खतम हो गई, सुरिय शरीर नहीं है, वो जिन्दा तभी तक है जब तक वो विटामिन D दे रहा है, वो जिन्दा तभी तक है, जब तक रोशनी दे रहा है, वैसे ही आप भी एक साइकोलोजी हो, और जिन्दा तभी हो, जब तक उसमें स्तीत हो, अब दुरभाग यसे साइकोलोजी से कर दिया दूर, यानि मनुश्य को अपने से कर दिया अब बिचारे का जो खेल था वो इसके और इसके बीच में था वो खेल अब वो इधर खेल रहा है कुछ हाथ में आने वाला नहीं है आने रहा है बच्चा यहाँ पर बैठी प्रक्रती के साथ मिलके महान कारिय कर सकता था साइक्वलोजी मर गई, मनुश्य मर गया पानी जिस रोज प्यास बुजाना बंद कर देगा काम खतम हो गया पानी का मेटर एंड क्लियर है यह? हाँ? हाँ! आप संजो साइकोलोजी क्या है जो मैं संज़ाना चाहा हूँ साइकोलोजी क्या है? साइकोलोजी है मनुश्य के चडर्मान चंड इख्यान चंड पादिवाएं यहार मनुश्य में है हाँ νा? अभी कोई शानत है कोई उपद्रवी है किसी को कमाना है किसी को संतोष में मज़ा है यही साइकोलोजी है ना है किसी को पढ़ना है किसी को नहीं पढ़ना है किसी को खेल में इंट्रेस्ट है किसी को मुजिक में इंट्रेस्ट है किसी को कपड़े पिरना अच्छा लगता है किसी को जेन मुनी बनना अच्छा लगता है चलो मान लो अपने अपने शोप लेकिन साइकोलोजी है यदि आपकी है तो अभी आपकी साइकोलोजी तो कायब हो गई अब आपके पास जो साइकोलोजी है वो उधार ली हुई है, है ना, जिसको आप अपना होना कह रहे हो उधार है, यानि की मर गए, उसमें कुछ भी कर लो मजा नहीं आएगा, कैसे आएगा बताओ मुझे, समझ में आ रहे हैं ये बात, बराबर समझना शांती से, अब जो मैं कहना चाहरा हूँ, वो सिंपल ये है सिंपल समझना, कि आश्मान में कितने तारे हैं, अर्बो तारे हैं, है ना, कभी किसी ने देखा, कि आपस में जगड़ा हुआ, डिस्प्यूट हुआ, मार पीट हुई, किसी ने किसी को ग्यान दिया, तारो के भगवान प्रकट हो गए, सुना, तारो के शास्त्र निकल आए, सब बड़ी शांती से आपस में मिल के रह रहे हैं, क्यों, क्योंकि कोई एक दुसरे से मिलने की कोशिश नहीं कर रहा है, कर र की साइकोलोजी अलग है, किसी में हिरे भी दबे पड़े हैं, तारो में, कारबन भी दबा पड़ा है, पानी भी है कईयों के पास, हरे के अपनी साइकोलोजी है, सब अलग है, और सब की साइकोलोजी सलाम आते हैं, यूगों से, अर्बों वर्षों से, प्रत्वी, सूरिय, पानी, तारे, सब मिल जुलके रहे हैं, कोई कस्ट नहीं है, कोई कस्ट है, क्यों, क्योंकि ज्ञानी पेदा नहीं हो रहे हैं वहाँ पर, इसलिए कोई उनको ज्ञान नहीं दे रहा है कि तुम्हारी साइकोलोजी चेंज कर लो, चांद को कोई उक्सा नहीं रहा है कि सुर्या बंजा, क्या तेजे देख, कोई उक्सा रहा है, चांद अपनी जगे खूशे, सुर्या अपनी जगे खूशे, ना बदलने की कोशीश है, ना मिलने की कोशीश है, कुछ भी करबन नहीं होगी, अब आपको कहा गया है कि बदलो और मिलो बदल के दिखा दो मिल के दिखा दो बदल के तो दिखा दिया सबने मनुष्य पेदा किया था जानवर से नीचे गिर गए यह मनुष्यता के लक्षन नहीं है दूसरे के दर्द में खुश होना दूसरे को दर्द देना ये मनुश्यत्या के लेक्षन नहीं है लेकिन सब को बदल दिया खाने के शोकिन को रोजे पर लगा दिया अच्छा कासा धंदा कर रहा था सन्यास दिलवा दिया वो सन्यासी बिचारा खुशता उसको बिजनेस में लगा दिया है न हम जादू चल रहे हैं सो ये सब हिल मिलके रेते हैं आपको भी हिल मिलके रेने का एक ही उपाय है कि मेरबानी करके कोई किसी की साइकोलोजी चेंज मत करो साइकोलोजी मरी मनुश्य मरा और साइकोलोजी बड़ी कमाल किये कुद्रत में दो आदमी की साइकोलोजी नहीं है अभी पत्ती और पत्नी है न हम दोनों एक है साथ जन्मों का साथ है अरे मेरे बाप तुम साइकोलोजी हो एक सेकंड का साथ संभव नहीं है तुम साइकोलोजी हो गलत सिक्षा है अब क्या होता है एक को टीवी देखना है, दूसरे को सोना है, होता है, लो, साथ जन्मों का साथ, एक सेकंड में टेंशन, है न, एक की साइकोलोजी को टीवी देखना है, दूसरे को सोना है, चलो, मिल जूल के डिसेट कर लिया, दोनों टीवी देखते हैं, मैं ये देखूंगी, मैं वो देख ख़ली हो गई लो, चलो खाना खाना चलते हैं, चलो, Chinese, नहीं, यह फिर उल्जन ख़ली हो गई, अरे तुम दो psychology हो, बेकार की बाते कर रहे हो, मिलके बता दो मेरे को लो, बता दो मिलके, क्यों परेशान कर रहे हो मनुश्य को, क्यों मार रहे हो, इतना खुबसूरत मनुश्य उसके और कुद्रत के बीच में ग्लिडा चल रही है, बाकी सब साथी संगी हैं, उनको साथी संगी रहने दो, क्यों नाम देते हो, धरम, समाज, रिष्टों को नाम दिये जा रहे हैं, रिष्टों के नाम हो जी नहीं सकते हैं, सो प्रक्रती की एक ही बात है, कि दो मनुश्य रेल्वे की पट्री है, एक पट्री की साइकलोजी ए है, दुसरी की साइकलोजी बी है, दोनों साथ साथ चल सकते हैं, बहुत फरक समझ देना, साथ साथ आप एक के नहीं हजारों के साथ साथ आप चल सकते हो लेकिन उससे भी न तो वो आपका हो पाएगा न आप उसके हो पाओगे न कभी मिल पाओगे यह सिंपल सत्य है जितना इसको बदलने की कोशिश करोगे मरोगे, मरोगे, मरोगे और अंदर से मर चुके और सबको समझ में आ रहा है कि ऐसा विश्व हो जाए तो मज़ा आ जाए विश्व ऐसा नहीं होगा आदमी को ऐसा होना पढ़ेगा जरा हिम्मत लानी पढ़ेगे na विश्व ऐसा नहीं होगा तो रेल की पट्री है साथ साथ रहो दोनों की साइकोलोजी सलामत है तो आप साथ साथ चल सकते हो अभी साथ साथ नहीं चल रहे हो शरीर साथ साथ चल रहे है शरीर कितना भी साथ चल ले क्या फाइदा है एक दूसरे को तकलिफ देते है तकलिफ ही दी जा रही है फिर लाते हैं रिष्टों में कॉंप्रोमाइस तो करना पड़ता है अब तो कौन कितना एड़ेस करके किसी तरह से गाली निकाल ले मौत आजाए जान छुटे बस निकाल दो गाली को दो पट्री की गाली मनाई थी कुद्रत ने एक पट्री पर चला रहे हैं और केरे देखो क्या संस्कृत ही हमने बनाई है अब एक पट्री पर ट्रेन चलेगी क्या ट्रेन चली नहीं रहे हैं दोनों पट्री सलामत रहनी चाहिए तो क्रश्ना, क्राइस्ट, कबीर आपके वजूत की इज़त करते हैं आप इंसानों, आप भगवानों, आपका सम्मान, आपकी इज़त, आपसे प्यार आप गलत होई नहीं सकते, गलत हो भी नहीं गलत आपका वो बॉक्स है, जो ज्यान के कान आपने बना लिया है और पटरी कभी मिलती नहीं है, कभी बिछलती भी नहीं है बिछलती है, हज़ारों किलोमेटर चलती है, पेरलल टक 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 कभी नहीं बिछलती है, कभी बिछलेगी भी नहीं आप साथ साथ चलोगे, कभी नहीं बिछलोगे और आपको मनुश्यों के भी साथ साथ चलना सिखना पड़ेगा कुद्रत के भी साथ साथ चलना सिखना पड़ेगा क्योंकि कुद्रत से मनुश्य को एक ही रिष्टा एलाउड है और वो दोस्ती का है दूसरा कोई रिष्टा एलाउड नहीं है ये मेरी मा है नहीं हो सकती दोस्त हो सकती है ये मेरी बीबी है दोस्त हो सकती है कोई धार्मी का सामाजिक बंदन allowed नहीं है कुदरत में allowed नहीं है सब दोस्ते तो दोस्ते तो जबजस्ती नहीं है मिलने बिछणने पर प्रतिबंद नहीं है है कोई कानोनी लड़ाई लड़नी पड़ती है दोस से बिशनने के लिए कुछ भी जनजट नहीं है तो आप दोस्त थे दोस्त रहोगे दो ट्रेन की पट्री है वजूत सलामत रखो ये लोग वजूत को मारने कोशिश कर रहे हैं आप कोशिश करो आपस में कि एक दूसरे का वजूत सलामत रहे। समझ में आगई? कर पाओगे? येस! हाँ? मारो मत, पकडो मत, दोनों जिन्दा रहोगे, तो रेल की पट्री की तरह चलोगे। अरे हम भी जिये हैं, करश्चन का जीवन तो मैं डिसकस करूँगा ही, रिष्टों में, लेकिन मैं भी जिया हूँ, कितने रिष्टे हैं, और सबसे महानतम रिष्टे भी मेरे हैं, कोई तकलिप नहीं आती। ये छोड़, पकड़, बांदा, जबजस्ती, तेरा, मेरा, और साथ जन्मों का साथ, ने सित्तर जन्मों का साथ नीचे, ये एक पल का सुख से साथ मिल जाए, काफी हैं, मत पढ़न जन्जटों में, जो बस सकता है, बच जाओ, जितना बस सकते हो, बच जाओ, मैं ये नही आपका वजूद भी सलामत रहे, दोनों अपने वजुद से मिले, ना, दोनों में एक दूसरे को देखकर प्रक्रति के निकट जाने की इच्छा जागे, संसारिक प्रेशर में दबे ना, दार्मिक प्रेशर में दबे ना, तब बात बनेगी, तब एक और एक ग्यारा होंग तब जाके जीवन बनेगा मैं कहता हूँ मेरे बचपन से आज तक नजाने कितने रिष्टे रहे हैं सब जग़ पर है लेकिन कभी मिलना बिछडना ही होता है इस रेल की दो पट्री है बिछड नहीं सकती कैसे जुदा हो जाते हैं समझ में नहीं आता क्यों इतने लफ़ड हो जाते हैं समझ में नहीं आता क्योंकि प्रक्रति के नियम के इसाफ से नहीं चलते हैं मैं आपको आज अभी अमी को बुलाना चाहूंगा अमी प्लीज कम अभी बड़े लोग आते तो उठना पड़ता है ना तो अभी देखो हम क्या सोचते हैं मैं अपने जीवन के बारे मता रहा हूँ हम लोग मुझे सालवाल कुछ याद नहीं रहता मैं एकदम कमजोर हूँ मुझे इस पल के लावा कुछ मालूम नहीं रहता आप उस आईटम से मिल रहे हो जिसको किसी की बड़े नहीं मालूम मुझे कभी कुछ नहीं मालूम कि बच्चा कौनसी क्लास में तो कि उसकी प्रोबलेम है करने को अर्बो काम हैं बड़े-बड़े आदमी चाहे अपने को कितना भी छोटा बना के उलजा सकता है ये सब उलजने के रस्ते हैं इतना वक्त कहां से मिल जाता है समझ में नहीं आता तो जब भी हम मिले होंगे ये तारिक के साथ बता सकती है मैं आपको बताऊं उस समय की हालत और आज मैं जो कुछ भी हूँ आप फ्रंट पे देखते हो मुझे है ना ये भी एक रिष्टा है कम से कम लाको गुना परिवर्तन मेरे में इसके कारणा आया है कम से कम आदे इस बॉटम लाइन में कहे रहा हूँ ने वो ठीक है और सब कुछ बदल गया और बदली जाता है हर रिष्टे में बदलता है यदि रिष्टे कुदरत के नियमों को follow करकर बनते हैं साथ साथ चलते हैं और मैं तो धर्म समाज किसी चीज में मानता नहीं हूँ तो पक्का बता रहूं कि शादी भी नहीं करी इतने समय तक ये तो ज़रा अभी बिजनेस और ये और वो फुचर के तो सांसारी लपड़े हैं तो साल बर पेले करी वरना मैं धरम समाज के बंदों में बंदना ही नहीं चाहता रिष्टा दिल से होता है कोई जुदा करके बता दे रेल की पट्रियों को और बंदोगे दरोगे मरोगे प्रगती नहीं करोगे प्रगती नहीं करोगे इसका वज़ूद पूरा का पूरा सलामत पूरा का पूरा सलामत और रहना ही चाहिए मेरा वजुद पूरा का पूरा सलामत और दो वजुद मिलके एक लाख वजुद जितना कारिय कर पाएं तब मज़ा है साथ का ये क्या आप देखो शादी हुई नहीं कि दो साल में दोनों डीमरलाइज हो जाते हैं अब क्या है क्या करेंगे और सोचते ही है कि न करी होती है तो मैंने ये ये कर लिया होता ऐसा कैसे हो सकता है आप किसी के साथ हो और चमतकार नहीं हो रहा है कैसे हो सकता है आज मेरे पास क्या काम है देखो बोलना, लिखना, जीना बाकि सब काम ये करती है तो आपको बोलते हो दिखता हूँ आपको लगता है यह फ्रंट पर लेकिन एक इनसान बनता है तो back में कितनी force लेती relations की जो मैं आपको समझाना चाहरा हूँ इतना आसान नहीं है office सब काम समाल लेती है तो मेरे को कितनी राथ लिखना और बोलना तब ही इतना बोल पाया, वर्ल्ड में सबस्यादा बोला, शायद किताब भी वर्ल्ड में सबस्यादा लिखके जाओंगा और वो भी स्ट्रेट गुमा फिरा के बात करता नहीं में तो ये साथ होता है जो मैं समझाना चारा हूँ कि साथ हो चमतकार होता है, होता है और होता है और मेरे बच्चों से पुछो, दुनिया में किस से पुछो एक दम ऐसी दुनिया बनाई है हम लोगों ने मिलके कि जहां शेतान जहांक भी नहीं सकता जहां की नहीं सकता मनुश्य जिन्दा मिलेगा रात को तीन बजे उठाओ जिन्दा मिलेगा कैसे मर जाए कोई कोई किसी को मारी कैसे सकता है मारने की बात नहीं जिन्दा और नहीं की बात करो तो दुनिया बनाना चाहता हूं मैं भी आप से भी कह रहा हूं कि जो क्राइस्ट कह रहे हैं वो दुनिया बनाओ प्रकृति के नियम के साथ चलो ये छोड़, पकड़, ये कुछ नहीं दिन में दस-बिस बार तलाग शादी नहो हो तो रिस्ता ठिकी नहीं सकता तो तुरंट हो जाता तलाग है ना, आप बैठे हो प्रेम से और दूसरा बोले कितनी से लखती है यार तलाग होने में दो साइकोलोजी है और तलाग का अर्थ भी समद लेना दुनिया वली बदमा से तलाग का अर्थ होता है प्रकृति के हिसाफ से कि तलाग के प्रियड में कौन क्या कर रहा है यह जानने का किसी को अधिकार नहीं है यहां तो तलाग के प्रियड में ज्यादा इंक्पारी होती है कहां कही थी अरे तलाग का प्रियड है ना, जहां पे भी कही थी None of your business, none of your problem यह गलब बात है यह सब, इतना प्रिशर क्यों समझ में आ रहे हैं तलाग और मेरेज मेरेज भी पुछने का अधिकार है और मेरेज तो ठिकती नहीं है चाइनीज इंजन जगला तेरी मा मेरी मा जगला कहां ठिकती है मेरेज बड़ी मुश्किल से हमारी ठिकती है मैं दावे से केता हूँ पूरे 500 कषोल में इससे प्रिश्डा किसी का नहीं होगा यह दावे से क्यता हूँ और जो मेरा सबसे रिष्टा है जैसा भी मेरा रिष्टा है जिस से उससे हसीन रिष्टा इस कुदरत में नहीं है क्योंकि मैं नियमी नहीं तोड़ता अभी मेरा आपका रिष्टा है मैं आइटम खतर ना कूँ आप तोली नहीं पाओगे आप तोली नहीं पाओगे थोड़ा सा निकल जाओ बस आस पास से पट्री की तरह साथ साथ चलोगे भी छूट नहीं सकते आप सो मैं आपको जो कहना चाहरा हूँ वो यह है कि रिष्टे बड़े हसीन होते है बहुत मसा है साथ में रहने का लेकिन जो मैंने नियम बता है जबजस्ती नहीं स्वतंत्रा साइकोलोजी को मारो मत किसी को सोना है आथ तो जागना है अरे उसको सोना है क्या जागना तो जागना यार मलब क्या हो क्यों परेशान कर रहे हो क्यों परेशान कर रहे हो साइकोलोजी सलामत मनुश्य सलामत जिन्दा लोगों के साथ रहना चाहिए हर एक की साइकलोजी सलामत रखो Thank you very much एक और आत्री साज भीवाता हूँ आपको काका आओ इधर आओ इम्दास से आएं आजी आजाओ भी रिष्टों की बात चलिए बताता हूँ आजाओ काका ये इंद्रजी सिंग्वागेला है हमने इतना अच्छा रिष्टा निवाया है और आज भी ये और मेरे रिष्टे हमेशा से काका का तो बनता है काका काका जी कही भूके भी ले जाओ यारे दिस्टब कर रहा हूँ काका जी और हम तो पहले मैं न अब फिर मुझे से मत्वूदना साल मुझे नहीं मालूम कपकी बात है क्योंकि मेरे को हर बात कलकी लगती है क्योंकि जीवन च्छिक करके निकला है मेरा पॉज ही नहीं है टेंशन पाला ही नहीं है कोई रोक सकता नहीं है कोई रोक ही नहीं सकता मेरे को जो करना उससे क्योंकि मैं किसी को रोकता नहीं बस तो बालूम नहीं कितने साल हुए लेकिन 20 साल हुए होंगे शायद तो मैं उस समय इंदाद में लेक्चर देता था अब पोजिशन ऐसी खराब थी कि मैं धंदा पानी बंद करके बैठ गया था कि नहीं करना यार शोड़ो भी क्या बलिया मज़ा आता है लिखने बोलने में बलिया काम लेकिन क्राइसीस बहुत ज़्यादा तो हम लोग क्या अभी तो पूरी ओफिस मेनेज करती है लेक्चर अरेंज यह अकेले हास से करते थे और क्राइसीस बयाँ करती तो हॉल बुक कराएं छे साथ रोज के लिए तो पेसे लगें फिर माई फिर रेकोर्डिंग है ना तो क्या करते थे उस समय शुरू आप में चार-पांच बार कि हफते भर के सो रुपे रखेते था कि हॉल का अधा किरा निकले और बाकी के जेब से डाल दें क्योंकि प्रिंसिपल ही मेरे लिए एक चीज क्लियर थी कि किसी का अच्छा करने के बाद लेने का अधिकार तो आपके खतम ही हो जाते है संपोन अरुप से खतम हो जाते है मतलब गलत बात है ये तो ये कैसे कर लेते हैं ये लोग मुझे नहीं मालूम और अच्छा भी नहीं कर पाते हैं क्योंकि कभी कभीर ने पैसे लिये नहीं गुरु कुल खोला नहीं, कृष्णा ने आस्रम खोला नहीं, बुध्य ने संपती बनाई नहीं एक मज़ा है ठीके, लेकिन फिर हॉल के पेसे भी न बचे तो मैंने करा बंद, इन्होंने भूब मिनत करी कुछ, डेड़ एक साल दियोंगे लेक्चर शायद है ना, डेड़ दो साल दियोंगे कई बार तो 6-6 गंटे के लिए था, एक लेक्चर 6 गंटे के लिए था, लगा अपतार 6 गंटे शिक करके देड़ों सो लोगों को बिटा दिया चूप चाप चे गंटर तक तो क्रश्णा पर चर्चा चल रही थी तो ठीक है फिर बंद करा मैंने बोला नहीं यह नहीं चलेगा तो फिर मैंने क्रश्णा को लगाया फोन मैंने बोला देख तुमने जीवन पर करी मस्ती और धरम का काम शुरू कप करा जब दार का बस गई और मेरे को यहां फसवार हो तुम लोग बेटके अब पैसे ले नहीं सकता और जैब में है नहीं तो मैं कैसे लिखूं कैसे बोलनों बताए तो तु एक काम कर जल्दी मेरे को भी है जल्दी तुमको भी है अजया मैं नहीं करूँगा दूसरा कोई करने वाला नहीं है तो पटापट ऐसा कर कि मुझे कुछ मांगना ना पड़े प्रेम से मैं 24 गंटे उपलब दूँ आपके लिए लेकिन मैं यह नहीं कह सकता उसने व्योस्ता कर दी जादू गरे जो मैं आपसे कहना चाता हूँ जादू गरे लेकिन यह रिष्टे हैं तब से आज तक हम क्या सोचते हैं मिलते हैं बिछलते हैं रिष्टों में बिछलना कैसे हो जाता है यह यहां का रिष्टा है समद लेना शरीर का नहीं है 10 साल मिलो, 20 साल मिलो, कोई फरक नहीं पड़ता है मिलो ना मिलो Krishna राधा से 90 वर्ष नहीं मिल पाए 18 वर्ष की उम्रों में बिछड़े 108 वर्ष की उम्रों में Krishna ने दुनिया को अलविधा किया 90 वर्ष एक पल के लिए भी राधा से नहीं मिल पाए तो क्या राधा से बिछड़ गए ये भाषा ही गलत है तो तेंक यू रिमज क्याका पुराने दिनों की याद आगे हमारे को तो मैं कहना चाहरा हूँ कि रिष्टे क्या से क्या करते हैं और सब मेरे पास आप किसी भी शहर में चले जाओ कहीं पे भी चले जाओ इतने प्रेमी लोग दुनिया खराब हो गई है न ये कहना गलत है हम अच्छे है सब अच्छा लेकिन प्रकृति के नियम से रिष्टे चलते हैं मेरे आसपास किसी को भी प्रकृति का नियम तोड़ना एलाओड नहीं चाहे जो हो जाए जीना मरना ये अपना सब्जेक नहीं है लेकिन नियम करनों सार होगा तो सब कुछ अच्छा होगा सो मैं जो आप से कहना चाहरा हूँ कि मैं जो कहता हूँ टोटल उसमें जीता हूँ बाकी लोग की तरह नहीं और इन नियमों में जीना इतना आसान नहीं है ये तो समझ मारा होगा और मैं पूरे समय नियम फॉलो करता हूँ तो इतना मुश्किल भी नहीं है मैं सारे रिष्टों में फॉलो करता हूँ सारे रिष्टों में फॉलो करता हूँ, आप दबो मत, आप मरो मत, किसी को मारो मत, हिम्मत आएगी, मज़ा आएगा, और मज़ा आएगा, और जीओगे, और बढ़ोगे, और जीओगे, और बढ़ोगे, आप उतना ही बढ़ोगे, जितना हसीन आपका साथ होगा, और जितना साथ होगा, तो बगर रिष्टों के नहीं बढ़ोगे, लेकिन प्रक्रति के नियम के खिलाब जाके रिष्टे बनाओगे, तो मरोगे, मरोगे और मरोगे. तो मैंने आपसे कहा, कि आप एक साइकोलोजी हो, दूसरा भी एक साइकोलोजी है, प्रक्रति में दो साइकोलोजी का कोई संबंद है लाउड नहीं है, कोई संबंद है ही नहीं, कोई संबंद नहीं है, दोनों को एक साथ चाइनिस खाने जाना है, तो संबंद बन जाता है वरना संबंद खतम हो जाता है हमको यह सिखा जाता है कि adjust करो, compromise करो और महला आयो तो दबाओ, उसके तो मरजी मत पुछो अरे? उसकी मरजी तो सबसे पहले जरूरी है यह अपने आपको धार्मिक केते हैं सामाजिक केते हैं और घर में इनसान मर रहा है कितने इनसान मर रहे हैं एक एक परिवार में जाकना बाहर मत जाओ आप अपने परिवार में आज के बाद जाके देखना कितनों को मार रहे हैं और कितने मर रहे हैं कहां के धार्मिक, कहां के इनसान कछ नहीं है और मरना एक पलका है शरीर नहीं हो आप आपको सिर्फ सोने की इच्छा है और सोना न मिले उत्ते मर जाते हो समझ मारी ये बात उत्ते में मर जाते हो वो मौत असली है वो मौत असली है अभी घर में शादी करके लड़की आई अब उसको 11 बजे उठने की आदाते समझो क्या हलत हो जा उसकी 5 बजे से बहले 710 बजे उठती हो इंडियन सास भी मास्टर है इंडियन सास भी आइटम होती है उस दिन सुवए 5 बजे उठेगी चलो बहू अरे यार हमार यहां की बहुए 5 बजे नहीं सोती अरे यार यह कोई नियम है क्या मतलब मारने की फैक्टी लगा रखिये धरम और समाज के नाम पे और परिवारों के नाम पे नहीं मारो मत और एक चीज और के दूँ कि राजी होना जरूरी है आज के बाद समद लेना मनुष्य की साइकलोजी बदलने का अधिकार कुदरत को नहीं है क्योंकि साइकलोजी कुदरत ने दी है किसी क्रश्णा क्राइस्ट कबीर ने कभी साइकलोजी बदलने की कोशिश नहीं करी है एक शब्द लेके आओ किसी ग्यानी का जिसने आपको बोला हो कि ये करो ये मत करो प्रश्ण नहीं नहीं उटता है क्रश्ण अब पूरी गीता में अर्जुन से बार बार कहते है कि न कुछ पाप है न कुछ पुन्य है ये बक्वास कहां से खोज लाया तू ये कहां से खोजलाए आप आपकी psychology है दुसरा भी psychology है खूब रिष्टे बनाओ आपस में psychology सलामत रखो और psychology सलामत कब रेखी जब दुसरा राजी होगा है ना आप राजी हो, मुझे पिच्टर जाना है और आप राजी हो तो मैं आपकी आपका जिंदा रहना और मेरे साथ जिंदा जाना जरूरी है